नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट, मैं हूं अभिषेक मिश्रा। क्या महाराष्ट्र की सियासत में जो कुछ भी हुआ है वो बिहार की सियासत में भी होने वाला है? झारखंड की सियासत में जो कुछ भी हुआ है वो कुछ बिहार की सियासत में होने वाला है, उसकी जो पुनरावृत्ति है वो बिहार में होने वाली है। महाराष्ट्र की सियासत में क्या हुआ है, झारखंड की सियासत में क्या हुआ है, ये हम आपको बता देते हैं। महाराष्ट्र में कई दशक से बीजेपी की सहयोगी रही शिवसेना उससे छिटक गई, उससे दूर चली गई, दोस्ती तोड़ ली शिवसेना ने। और आप जानते हैं महाराष्ट्र में लंबा पॉलिटिकल ड्रामा खत्म हुआ है तो अब शिवसेना की सरकार है, उद्धव ठाकरे वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। उसी तरह झारखंड में कई साल तक साथ रहने वाले आजसू ने बीजेपी का दामन छोड़ दिया है। तो क्या बिहार में भी यही होने वाला है? ये सिर्फ कयास नहीं है, बल्कि इस, इसको लेकर बड़ा बयान सामने आया है। बिहार के कद्दावर नेता हैं raghuvansh prasad singh, RJD के बड़े नेता हैं। उन्होंने ये कहा है कि नीतीश कुमार RJD के साथ आएंगे, वो हमसे दूर कब थे, वो तो हमारे साथ चुनाव लड़े थे, उसके बाद बीजेपी के साथ गए हैं, तो फिर आ जाएंगे, कोई इसमें आश्चर्य वाली कोई बात नहीं है। और उन्होंने ये दावा भी किया है कि बातचीत चल रही है। पहले raghuvansh prasad singh का वो बयान हम आपको सुनवाते हैं, फिर इससे आगे की बातचीत हम आपको बताएंगे।
नीतीश कुमार आ जाएंगे महागठबंधन में?
चुनाव के वक्त हमरे जोड़े थे, चुनाव के खत्म होने के बाद न उन्हें चले गए। कौन आश्चर्य बात, अजूबा बात सवाल उठा रहे हैं। गैर भाजपा दल एकजुट होगा, हम भाजपा को पछाड़ देंगे, देश भर में पछाड़ देंगे, प्रदेश में पछाड़ देंगे। महाराष्ट्र में वहाँ के नेताओं ने पछाड़ दिया, गैर भाजपा दल एकजुट हो गए, न तो भाजपा वाले तो जीत गए थे, मुख्यमंत्री का झगड़ा हो रहा था, लेकिन गैर भाजपा दल एकजुट हो गए तो भाजपा के लोग पछड़ गए। अमित शाह का सब चाणक्य गिरी खत्म हो गया। उसी तरह से मोदी गिरी खत्म हो जाएगी, गैर भाजपा दल एकजुट हो जाइए और लड़िए।
नीतीश कुमार आएंगे? नीतीश कुमार आएंगे महागठबंधन?
ये इन्ने थे ही तो आएंगे, कोनो अजूबा बात है, कोनो दूसरा देश में चले गए हैं, दूसरा प्रदेश में कि दूसरी दुनिया में, ये इन्ने थे उन्ने चले गए, फिर वो चलावेंगे तो क्या दिक्कत है।
बातचीत हो रही है क्या उनके?
आश्चर्यजनक बातचीत करने वाला लोग कर रहा है कि हमरे लिए बैठा हुआ है लोग।
मतलब RJD की तरफ से बातचीत हो रही है जेडीयू से?
आप जाकर पूछिए ना सब एमएलए लोग से या सब पार्टी के लोगों से जो क्या राय है।
नहीं, आपको पता होगा ना सर कि अगर
हम, हम ही सबसे पूछते चलते हैं, हम अपनी राय बोलते हैं,
अच्छा अच्छा।
मैं जो महसूस करता हूँ बोलता हूँ। तो मैं ये कहता हूँ कि मैं बोल रहा हूँ, इसमें दुनिया लोगों से पूछा जाए जो उससे लोग सहमत है कि नहीं। मैं महसूस करता हूँ कि ज़्यादा लोग हमारी बात को मान रहे हैं।
शुरू से ही आप चाहते हैं कि नीतीश कुमार आ जाएं महागठबंधन में,
और नीतीश कुमार के तो सबसे भारी विरोधी हम ही ना हैं। हमको है भाजपा को परास्त करना, तो उसमें कोई भी आवे तो हमको परहेज नहीं है। हम ललाई थोड़े हैं, लेकिन भाजपा को परास्त करना है, उसके लिए हमको एक बात के अलावे दूसरी कोई बात हमको नहीं सूझती। भाजपा को कैसे हम परास्त करेंगे, उसके लिए एक फॉर्मूला है, गैर भाजपा दल एकजुट हो जाइए, संघर्ष करिए, लड़िए।
लेकिन आधार क्या है कि आपको लग रहा है कि नीतीश कुमार आ सकते हैं?
आधार की उधर अनकंफर्टेबल हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मंत्री बना, ये प्रत्याश इनके दो गो मंत्री बनने के लिए कुर्ता उर्ता सियाए हुए थे, बंडी उंडी उनके टरका दिया, तो ये भी उस जवाब में अपन मंत्रिमंडल विस्तार किए, उसमें भाजपा को टरका दिए। अब, अब कितना खोल का एगो बात है, कितना बात है।
चलिए।
तो raghuvansh prasad singh को आपने सुन लिया, साफ तौर पर यह दावा कर रहे हैं, भविष्यवाणी कर रहे हैं कि नीतीश कुमार RJD के साथ आएंगे, हमारे साथ ही तो मिलकर चुनाव लड़ा था 2015 में, अब कौन सी आश्चर्य की बात है कि वो नहीं आएंगे, ऐसा दावा है। raghuvansh prasad singh का दावा यह भी है कि बातचीत भी चल रही है, एमएलए बात कर रहे हैं, नेता बात कर रहे हैं, और यह भी कह रहे हैं raghuvansh prasad singh कि मेरी राय यह है कि नीतीश कुमार को साथ लिया जाना चाहिए और मैं ये मानता हूं कि पार्टी में ज़्यादातर लोग मेरी बात से सहमत होते हैं, मेरी बात मानते हैं। ये सारी बातें raghuvansh prasad singh ने कही है। सवाल यह है कि क्या raghuvansh prasad singh सरीखा RJD का कोई कद्दावर नेता इतना बड़ा बयान दे रहा है, इतना इतनी बड़ी बात कह रहा है, तो क्या ये यूं ही कहा जा रहा है? raghuvansh prasad singh बार बार ये कहते रहे हैं, हालांकि एक आध बार tejashwi yadav ने इसको सिरे से खारिज भी किया है और उसको लेकर RJD के अंदर खाने भी काफ़ी बवाल हुआ है। अब्दुल बारी सिद्दीकी ने नसीहत दी कि ईगो छोड़ना होगा, सबको साथ लेकर चलना होगा। बाद में अब्दुल बारी सिद्दीकी जो RJD कद्दावर नेता है, उन्होंने अपना फेसबुक पोस्ट डिलीट किया। तो तमाम तरह का ड्रामा जो RJD के अंदर खाने चलता रहा है नीतीश कुमार को लेकर। tejashwi yadav साफ तौर पर कहते रहे हैं कि नीतीश कुमार की एंट्री महागठबंधन में नहीं होंगी। जेडीयू भी कहती रही है कि हम कौन महागठबंधन में जा रहे हैं, हम तो एनडीए के साथ हैं, बीजेपी के साथ हैं। लेकिन क्या वाकई ऐसी कोई गुंजाइश है बिहार की सियासत में हाल के दिनों में 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव से पहले कि जेडीयू RJD के साथ जा सकती है? और क्यों raghuvansh prasad singh सरीखे नेता इतना बड़ा बयान दे रहे हैं? जाहिर है ये बयान यूं ही नहीं है, बातचीत चल रही हो नहीं चल रही हो, लेकिन इतना जरूर है कि बिहार की सियासत में जिस तरह का राजनीतिक घटनाक्रम चल रहा है उससे raghuvansh prasad singh सरीखे बड़े नेताओं को यह आभास ज़रूर है, ये अंदेशा ज़रूर है कि नीतीश कुमार को मनाने की कोशिश हुई, नीतीश कुमार को साथ लाने की कोशिश हुई तो संभवतः नीतीश कुमार साथ आ जाएंगे, क्योंकि उनकी सहयोगी बीजेपी के कई कद्दावर नेता हाल के दिनों में उन पर हमलावर रहे हैं और ये हमला तब भी नहीं रुका है जब बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने यह कहा कि 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में नीतीश ही कैप्टन होंगे। हालिया घटनाएं अगर आपको याद दिलाना चाहें तो आमरण अनशन पर उपेंद्र कुशवाहा बैठे हुए थे, कल ही उनका आमरण अनशन खत्म हुआ है। संजय पासवान जो बीजेपी के एमएलसी हैं, दो बार, एक बार आमरण अनशन फल, दूसरी बार पीएमसीएच में जाकर उनसे मिले। दिलचस्प बात यह है कि बिहार में बीजेपी और जेडीयू मिलकर सरकार चला रही है। उपेंद्र कुशवाहा उसी सरकार के खिलाफ आमरण अनशन पर बैठे हुए थे, हालांकि निशाने पर नीतीश कुमार ज़्यादा थे और संजय पासवान जो बीजेपी के एमएलसी हैं, उस बीजेपी के जो बिहार की सत्ता में साझेदार है, तो संजय पासवान जाकर उपेंद्र कुशवाहा से दो दो बार मुलाकात करते हैं। तो क्या ये सब सिर्फ संयोग है या फिर वाकई बीजेपी में एक बड़ा धड़ा ऐसा बन चुका है जो नहीं चाहता कि नीतीश कुमार को कैप्टन माना जाए 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव से पहले, और ये तलखी ज़्यादा बढ़ी, ये झगड़ा ज़्यादा बढ़ा, तो वाकई क्या नीतीश कुमार बीजेपी से अलग हो जाएंगे, एनडीए से अलग हो जाएंगे, दोस्ती टूट जाएगी? जो अंदेशा हम जता रहे हैं, जो कयास लगाए जा रहे हैं, उन्हीं कयासों के आधार पर संभवतः raghuvansh prasad singh को भी ये भरोसा है कि नीतीश कुमार RJD के साथ चले आएंगे, बशर्ते ज़रूरत है उनसे बातचीत करने की, उनको साथ लाने के लिए मनाने की। तो इस तरह से लगातार बयान सामने आ रहे हैं और raghuvansh prasad singh ने जिस तरीके से बयान दिया है उसके बाद बिहार की सियासत में एक बार फिर भूचाल है, ये बहस एक बार फिर आगे बढ़ गई है, ये बहस तेज हो चली है कि क्या नीतीश कुमार 2020 से पहले बीजेपी का दामन छोड़ने वाले हैं और RJD nitish kumar को लपकने वाली है। इस खबर में इतना ही। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। प्यार, समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।